हेलो दोस्तों and I welcome you to GK DABSTER. दोस्तों, मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ। दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता दूं, इंडिया एंड China का स्टैंड ऑफ 5 मई 2020 से अब तक चला आ रहा था, जिसे लगभग ढाई साल होने को आ रहा है। और दोस्तों, इसी स्टैंड ऑफ के कारण हमारे कुछ जवान वीर गति को शहीद हो गए और वहीं चाइनीज़ लिबरेशन आर्मी के भी सोल्जर्स हमारी सेना के द्वारा मारे गए, जो कि बहुत संख्या में मारे गए थे। पर दोस्तों, China ने इसी बात को आज भी दबा रखा है पूरी दुनिया से, यहाँ तक कि अपने ही आम नागरिकों से China ने अपनी मिलिट्री के बारे में छुपाया। दोस्तों, जो इंसिडेंट गलवान वैली में हुआ था वो China अपने लोगों को एक विक्ट्री बताता है, जो कि सरासर झूठ है। China में कई सोल्जर्सों की फैमिली को तो यही नहीं पता कि उनका बेटा, पति, जो भी वो सोल्जर लगता है, जिंदा भी है या नहीं, या मार दिया गया। और दोस्तों, China की सरकार ने अपने जवानों को तो उनके घर भी नहीं भेजा, यहाँ तक कि सोल्जर्स की फैमिली ने ये बात उठानी चाहिए। पर दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, China एक कम्युनिस्ट कंट्री है, वहाँ अगर ये बात कोई उठाने भी चाहे तो या तो वो उसे ज़िंदा मार देते हैं या फिर उनको जेल में डाल देते हैं। और दोस्तों, अब जैसा कि आप जानते हैं, इंडिया एंड China डिसएंगेजमेंट कर रहे हैं at the patrolling point 15 in the Gogra hot spring region, जो कि ईस्टर्न लद्दाख में है। भारत और China की सेनाओं ने 8 सितंबर को अनाउंसमेंट की थी कि उन्होंने पेट्रोलिंग पॉइंट 15 से सैनिकों को हटाना शुरू कर दिया है। और दोस्तों, इसी वजह से भारत और चीन के बीच लंबे समय से टकरार चली है। अब जो ये टकरार है धीरे धीरे ख़त्म होती हुई दिख रही है, जो कि इंडिया एंड China relations के लिए एक बहुत अच्छी बात है। दोस्तों, इसी के साथ लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल पर अब स्थिति धीरे धीरे नॉर्मलाइज होती हुई दिख रही है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इस डिसएंगेजमेंट से Pakistan को चुभन होने लगी है। Pakistan इस बात की चिंता में है कि आखिर क्यों इंडिया China के रिलेशंस इंप्रूव होते हुए दिख रहे हैं, जो कि Pakistan के लिए एक बहुत नेगेटिव डेवलपमेंट है। दोस्तों, Pakistan को चुभन इस बात की है कि इंडियन आर्मी पहले LAC और एलओसी पर दोनों जगह डिवाइड थी, पर अब पेट्रोलिंग पॉइंट 15 के डिसएंगेजमेंट के बाद इंडिया अपनी सेना Line of control पर और ज़्यादा बढ़ा पाएगा, जिससे Pakistan के लिए अब और ज़्यादा मुश्किल होने वाली है। और दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको बता दूं, सितंबर में होने वाली SCO मीटिंग, जिसे शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, which was founded in Shanghai on 15 June 2001, जो कि Uzbekistan की सिटी Samarkand में होने वाली है। दोस्तों, आशंका है कि इस समिट में 99% मोदी जी और Xi Jingping मिल सकते हैं, पर दोस्तों ये न्यूज़ अभी कंफर्म नहीं है कि वो दोनों लीडर्स मिलेंगे या नहीं। पर दोस्तों, इस समिट में कहा जा रहा है कि अगर मोदी जी और Xi Jingping मिलते हैं तो इंडिया और China के रिलेशंस एक न्यू वे डेवलपमेंट के लिए हो सकते हैं, एक न्यू रास्ता हो सकता है इंडिया और China के रिलेशंसों के लिए। और दोस्तों, इसी के साथ मैं कहूँगा, हम सब के लिए ये एक अच्छी न्यूज़ है कि अब लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल पर धीरे धीरे तनाव कम होता जा रहा है। और दोस्तों, वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जल्दी से दबा दीजिए, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।